नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि ट्रू कॉलर एप्लीकेशन क्या है और इसे कैसे यूज कर सकते हैं, तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गई जहां पर आपको ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो गई जहां पर मैंने ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। इसके बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आप इस एप्लीकेशन के डाउनलोडिंग देखना चाहते हैं तो गई जहां पर आपको 100 करोड़ प्लस डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है। इसके बाद गई जहां पर आप इस एप्लीकेशन के रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गई जहां पर आपको वन करोड़ प्लस रिव्यू देखने को मिल जाती है, थ्री प्लस रेटेड देखने को मिल जाती है। इसके बाद गई जहां पर आपको क्या करना है, यहां पर आपको ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को ओपन करना है। ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गई जहां पर आपको गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहां पर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहां पर आपको परमिशन को अलाउ करना है। परमिशन को अलाउ करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर लोडिंग हो रहा है और गई जहां पर आपको कुछ टाइम के लिए वेट करना है। वेट करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आपको गो टू सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। गो टू सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहां पर आपको परमिशन को इनेबल करना है। परमिशन को इनेबल करने के बाद गए जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर ट्रू कॉलर एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है और गए जहां पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गए जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आपको बैकअप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहां पर आप रिस्टोर नाउ करना चाहते हैं तो गए जहां पर आपको रिस्टोर नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो गए जहां पर आपको स्किप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। स्किप के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आपको प्रीमियम प्लान का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गए जहां पर आपको क्रॉस के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्रॉस के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर ट्रू कॉलर एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है और गई जहां पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। और गई जहां पर मैं आपको बता दूं कि ट्रू कॉलर एप्लीकेशन क्या है। ट्रू कॉलर एप्लीकेशन में अपने मोबाइल पर अननोन नंबर से कॉल आता है और अपने मोबाइल में उसका नंबर सेव नहीं है तो गए जहां पर आपको उसका नेम देखने को मिल जाएगा और उसका लोकेशन देखने को मिल जाएगा। इसके बाद गई जहां पर मैं आपको बता दूं कि अपने मोबाइल पर फ्रॉड कॉल आते हैं तो गई जहां पर ट्रू कॉलर में स्कैम करके आपको दिखाएगा। तो गई जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आप इस एप्लीकेशन के माध्यम से फ्रॉड कॉल से भी बच सकते हैं। इसके बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ऊपर की ओर सर्च बार का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप नंबर को टाइप करके नेम का पता कर सकते हैं। इसके बाद गए जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अपने मोबाइल पर अननोन नंबर से कॉल आता है तो गए जहाँ पर आप नंबर को टाइप करके उसका नेम पता कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको नीचे की ओर मैसेज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। मैसेज के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल पर जो भी मैसेज आते हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कॉन्टैक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल पर किसी का नंबर सेव नहीं है और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको उसका नेम भी देखने को मिल जाएगा। इसके बाद गई जहाँ पर आपको प्रीमियम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। प्रीमियम के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप प्रीमियम प्लान को लेना चाहते हैं तो गई जहाँ से आप प्रीमियम प्लान को ले सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आपको असिस्टेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। असिस्टेंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।